Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान REET भर्ती परीक्षा के लिए राजस्थान इतिहास की क्लास शुरू की गई थी, जिसमें अपनी 28 क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें उनतीस नंबर की क्लास है। तो दोस्तों अगर आपने पिछली क्लास अगर नहीं देखी है तो वो ज़रूर देखें और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और पिछले अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देखें, ठीक है। तो देखो अपना इसमें जयपुर का इतिहास चल रहा था, जयपुर का कछवाहा वंश, तो जिसमें अपने सात राजा हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपन आठवां राजा पढ़ेंगे, आठवां, नौवां और दसवां, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले अपन ईश्वरीसिंह पढ़ेंगे। तो देखो ईश्वरीसिंह के बारे में आपको बता देता हूँ, बता देता हूँ। एक राजमहल का युद्ध हुआ था, ठीक है। राजमहल का युद्ध हुआ था कहाँ पर? टोंक में, ठीक है। कब हुआ था? तो सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ था ये राजमहल का युद्ध। और ये किस किस के मध्य हुआ था? तो दोस्तों ये जो युद्ध हुआ था ये ईश्वरीसिंह और माधो सिंह के मध्य हुआ था, ठीक है। ईश्वरीसिंह और माधो सिंह के मध्य यह युद्ध हुआ था, ठीक है। अब देखो ईश्वरीसिंह के साथ तो था कौन? सूरजमल, जो भरतपुर का शासक था, ठीक है, वो तो ईश्वरीसिंह के साथ था। और माधो सिंह के साथ में था दोस्तों जगत सिंह सेकंड, जो मेवाड़ का शासक था, वो उमेद सिंह जो बूंदी का था, दुर्जनसाल कोटा का था और मराठे पैसे दिए थे माधो सिंह ने युद्ध करने के लिए मराठों को, ठीक है। तो देखो अब इसमें कमज़ोर कौन हुआ? तो ईश्वरीसिंह, सीधी सी बात है। तो देखो ईश्वरीसिंह के साथ सिर्फ और सिर्फ सूरजमल था जो भरतपुर का शासक था। माधो सिंह के साथ में दोस्तों जगत सिंह सेकंड, उम्मेद सिंह, दुर्जनसाल, मराठे, मराठों को पैसा दिया था माधो सिंह ने युद्ध करने के लिए। और तीन राज्य के महाराजा थे, मेवाड़, बूंदी और कोटा के। अब देखो इस युद्ध में क्या होता है। राजमहल का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सैंतालीस में, ठीक है। देखो इसमें सूरजमल भरतपुर के साथ ईश्वरीसिंह जीत गया। अब देखो इन सभी को हरा दिया किसने? तो ईश्वरीसिंह ने, ठीक है। अब देखो इस जीत की खुशी में ईसरलाट यानी कि सरगासुली का निर्माण करवाया था जयपुर में, ठीक है। यानी कि ईसरलाट का निर्माण किसने करवाया? ईश्वरीसिंह ने। और क्यों करवाया था? तो राजमहल का युद्ध हुआ था उसकी जीत की खुशी में, ठीक है। वहाँ पर दोस्तों जीत की खुशी में दोस्तों सरगासुली का निर्माण करवाया था। और ये राजमहल का युद्ध है ये बनास नदी के पास में हुआ था और ये पहला उत्तराधिकारी युद्ध था, ठीक है।
समझ में आ गया? अब देखो उसके बाद में दूसरा युद्ध होता है बगरू का युद्ध, ठीक है। वो कब होता है? तो बगरू का युद्ध होता है जयपुर 1748 में। बगरू का युद्ध होता है 1748 में। यह उत्तराधिकारी का द्वितीय युद्ध था, ठीक है, उत्तराधिकारी का द्वितीय युद्ध। अब इसमें देखो ईश्वरीसिंह वर्सेज माधो सिंह, दोनों के मध्य फिर से युद्ध हुआ। सभी साथी पहले वाले ही थे, यानी कि सभी साथी पहले वाले ही थे, मेवाड़ के, बूंदी के, ठीक है, और मराठा, और इधर सूरजमल था ईश्वरीसिंह की तरफ, ठीक है। इस युद्ध में माधो सिंह जीत गया तथा समझौते के तहत, अब दोस्तों देखो समझौता इस युद्ध में क्या हुआ, तो इस युद्ध में माधो सिंह है वो जीत गया। अब युद्ध में जीतने के बाद में दोस्तों समझौता किया गया। अब समझौते के तहत माधो सिंह को टोंक, टोडा और मालपुरा सहित पांच परगने दे दिए। किसने? ईश्वरीसिंह ने। उमेद सिंह को बंदी का राजा, सॉरी, उमेद सिंह को बूंदी का राजा मान लिया गया, ठीक है, उमेद सिंह को बूंदी का राजा मान लिया गया और मराठों को युद्ध हर्जाना दिया गया, ठीक है। अब देखो ये तीन समझौते किए गए थे इस युद्ध में, बगरू के युद्ध में, ठीक है। अब देखो मराठों द्वारा युद्ध हर्जाने के लिए तंग किए जाने पर ईश्वरीसिंह ईसर लाट से कूदकर आत्महत्या कर ली थी। अब देखो मराठों को बुलाया किसने था? तो माधो सिंह ने, ठीक है। अब जब माधो सिंह युद्ध जीत गया तो उसने क्या बोला, ईश्वरीसिंह को बोला कि भाई या तो देख इन मराठों को पैसे दे, और पांच परगने वरगने भी दिए थे, ठीक है, कुछ शर्तें रखी थी वो भी मान ली गई, ठीक है। अब हार गया बेचारा ईश्वरीसिंह, अब क्या करे, तो उसको मराठों को पैसे देने पड़े, उसने थोड़ी बुलाए थे लेकिन पैसे देने पड़े उसको। लेकिन मराठे हैं वो दोस्तों बार बार में उससे पैसे ले रहे थे, तो उससे तंग आकर दोस्तों जो ईसर लाट बनवाया था, सरगासुली का जो निर्माण करवाया था राजमहल के युद्ध के जीतने के बाद, ठीक है, उससे उसके ऊपर से दोस्तों कूदकर आत्महत्या कर ली थी, ठीक है। किसने? तो ईश्वरीसिंह ने, ठीक है। आगे देखो दो युद्ध है वो आपको याद रखना है, राजमहल का युद्ध सत्रह सौ सैंतालीस और बगरू का युद्ध सत्रह सौ अड़तालीस, ठीक है। फिर शासक बनता है माधो सिंह, फिर शासक कौन बनता है? माधो सिंह। अब देखो दोस्तों माधो सिंह प्रथम कब से कब तक शासक रहता है? तो 1750 से लेके 1750 से लेके सत्रह सौ ईस्वी तक दोस्तों माधो सिंह प्रथम है वो शासक बनता है। अब देखो सत्रह सौ इक्यावन में मराठों का नरसंहार कत्लेआम करवाया था, क्योंकि मराठे युद्ध हर जाने के लिए पैसे के लिए तंग करते थे और इसकी माँ ने मराठों के सेनापति को अपना धर्म भाई बनाकर मराठों को बाद में जयपुर में बुलाया और यहाँ उनका नरसंहार कराया। अब हुआ ये कि भाई ईश्वरीसिंह ने तो मराठों की वजह से आत्महत्या कर ही ली थी। अब मराठे हैं वो परेशान करने लग गए किसको, माधो सिंह को, ठीक है। अब देखो माधो सिंह की माँ है, उसने जो मराठों का जो सेनापति था उसको भाई बना रखा था धर्म का, ठीक है। तो उसने क्या किया कि बोले आप जयपुर आ जाओ सभी को लेके, सभी मराठों को लेके, ठीक है। तो काफ़ी संख्या में मराठे हैं वो जयपुर आए और जयपुर आने के बाद दोस्तों जय जैसे ही जयपुर में प्रवेश किया उन्होंने, प्रवेश करने के बाद आपने नाम सुना होगा अजमेरी गेट, चांदपोल, ठीक है, ये जो गेट होते हैं सांगानेरी गेट, ठीक है। तो पहले ये जयपुर का परकोटा था और ये परकोटे के गेट थे, ठीक है। और जैसे ही मराठे हैं वो जयपुर में प्रवेश किया और इन गेटों को क्या करवा दिया गया, माधो सिंह ने बंद करवा दिया। अब बाहर निकलने के लिए कोई जगह नहीं है, कोई भी जयपुर से बाहर नहीं जा सकता, ठीक है। उस समय की बात है दोस्तों, ठीक है। तो ये दरवाजे हैं ये बंद कर दिए। अब बंद कर दिए तो कहाँ जाए, और फिर दोस्तों इतना भयंकर तरीके से मराठों का कत्लेआम किया, बहुत बुरी तरह से मारा मराठों को, ठीक है। फिर दोस्तों देखो सत्रह सौ उनसठ यानी कि आठ साल बाद में काकोड़ का युद्ध हुआ था टोंक में। काकोड़ का युद्ध हुआ टोंक में, जिसमें मराठों को पुनः हरा दिया। किसने? माधो सिंह ने, ठीक है। मराठों को दोबारा हरा दिया काकोड़ के युद्ध में जो टोंक में हुआ था। फिर देखो सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में यानी कि इसके दो साल बाद में बंटवाड़ा के युद्ध में कोटा के राजा शत्रुसाल से हार गया, ठीक है। कौन? माधो सिंह, ठीक है। माधो सिंह बंटवाड़ा के युद्ध में हार गया कोटा के राजा शत्रुसाल से, ठीक है। अब देखो यह युद्ध रणथंभौर किले पर अधिकार को लेकर हुआ था। इस युद्ध में कोटा का सेनापति जालिम सिंह जाला आया था, ठीक है। तो दोस्तों बंटवाड़ा का युद्ध हुआ था कब? सत्रह सौ इकसठ में। और किस किस के मध्य? माधो सिंह वर्सेज शत्रुसाल जो कोटा का शासक था, इनके मध्य हुआ था युद्ध। और क्यों हुआ था? तो रणथंभौर पर अधिकार के लिए प्रश्न पर दोस्तों यह युद्ध हुआ था और इस युद्ध में माधो सिंह की हार होती है, ठीक है। अब देखो माधो सिंह ने सत्रह ईस्वी में सवाई माधोपुर की स्थापना की थी। माधो सिंह ने सत्रह ईस्वी में सवाई माधोपुर की स्थापना की थी।
ठीक है। और उससे पहले दोस्तों एक युद्ध और युद्ध और हुआ था जिसका नाम है कामा का युद्ध, ठीक है। और कामा का युद्ध है वो भरतपुर में हुआ था। माधो सिंह वर्सेज जवाहर सिंह जो भरतपुर का शासक था, इन दोनों के मध्य युद्ध हुआ था। और इस युद्ध का दोस्तों अभी कौन जीता इसका कंफर्म नहीं है, क्योंकि इस युद्ध में दोनों पक्ष अपनी अपनी जीत का दावा करते रहे हैं, ठीक है। और दोस्तों देखो सवाई माधोपुर को बसाया सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, और चाकसू में शीतला माता का मंदिर बनवाया किसने? माधो सिंह ने। और मोती डूंगरी के महल बनवाए थे किसने? तो माधो सिंह ने, ठीक है। मोती डूंगरी में मोती डूंगरी के महल जो जयपुर में है, और चाकसू में शीतला माता का मंदिर बनवाया था किसने? माधो सिंह ने, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों दसवें नंबर का शासक बनता है प्रताप सिंह। देखो कब से कब तक शासक रहता है, तो 1778 से लेके 1803 तक प्रताप सिंह शासक रहता है। इनके टाइम में देखो एक युद्ध हुआ था जिसका नाम है तुंगा का युद्ध। कौन सा? तुंगा का युद्ध। कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तासी में हुआ था तुंगा का युद्ध, ठीक है। अब देखो आगे, ठीक है, तुंगा का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तासी में। किस किस के मध्य? तो प्रताप सिंह और प्रताप सिंह के साथ में था विजय सिंह जो जोधपुर का शासक था, ठीक है। प्रताप सिंह और विजय सिंह ये तो एक साइड में थे, दूसरे साइड में मराठा सेनापति था कौन? महादजी सिंधिया, ठीक है। यानी कि प्रताप सिंह और मराठों के मध्य यह युद्ध हुआ था। प्रताप सिंह के साथ में था विजय सिंह जो जोधपुर का शासक था, और मराठा सेनापति था महादजी सिंधिया। इस युद्ध में क्या होता है कि इसमें मराठे हैं वो हार जाते हैं, ठीक है। इस युद्ध में क्या हुआ था, मराठे हैं वो हार जाते हैं, ठीक है। इन दोनों ने मिलकर मराठों को हरा दिया था, ठीक है। कौन से युद्ध में? तुंगा का युद्ध। कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तासी को हुआ था, ठीक है। उसके बाद में देखो दूसरा युद्ध होता है जिसका नाम है पाटन का युद्ध। कौन सा? पाटन का युद्ध। पाटन का युद्ध कहाँ पर हुआ था? तो अजमेर में। कब हुआ था? तो सत्रह सौ नवासी में हुआ था ये पाटन का युद्ध, ठीक है। कई किताबों में आपको नब्बे मिल जाएगा, लेकिन सत्रह सौ नवासी सही है, ठीक है। पाटन का युद्ध है वो सत्रह सौ नवासी में हुआ था। और ये युद्ध किसके साथ में हुआ था? तो देखो सेम टू सेम वही था, प्रताप सिंह के साथ में था विजय सिंह जो जोधपुर का शासक था, और वर्सेज मराठा। अब देखो मराठा का सेनापति है वो अब चेंज हो गया है। अब कौन था? सेनापति था डी बोई, कौन था? डी बोई, डी बोई, ठीक है, ये सेनापति था और ये फ्रांसीसी था, मराठा नहीं था, फ्रांसीसी था। इसको सेनापति बनाकर अब की बार भेजा था। और इस युद्ध में क्या हुआ, तो इस युद्ध में दोस्तों मराठे हैं वो जीत गए थे। इस युद्ध में मराठे जीत गए थे। देखो, तुंगा के युद्ध में जीत जाने के कारण जोधपुर वाले घमंड में कहा करते थे कि हमारे कारण ही आमेर वाले बच गए हैं। इस कारण जयपुर वाले नाराज होकर धोखे से पाटन के युद्ध में मराठों के खिलाफ पीछे हट जाते हैं और मराठे जोधपुर पर आक्रमण कर देते हैं। ये था दोस्तों, देखो समझ में आ गया क्या कहानी थी इनकी। पहले तो जोधपुर वाले बोलते थे कि हमारी वजह से जयपुर वाले बच गए, हमने बचाया उनको मराठों से युद्ध करके। अब जयपुर वालों को ये बात समझ में नहीं आई तो जयपुर वालों ने क्या किया कि वापस बुला लिया, बोले आजा वापस लड़ते हैं। तो वापस लड़ते हैं और जयपुर वाले भी एकदम से पीछे हट जाते हैं और कल्याण हो जाता है जोधपुर का, ठीक है। तो पाटन का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ नवासी में, ठीक है। अब देखो, विजय सिंह ने मराठा सरदार जयप्पा सिंधिया की सिंधिया की हत्या कर दी थी। इस हत्या के बदले मराठों को अजमेर का तारागढ़ का किला देना पड़ा था, ठीक है। देखो, विजय सिंह ने क्या किया था कि मराठा सरदार था जयप्पा सिंधिया, उसकी हत्या कर दी थी और इस हत्या के बदले में दोस्तों मराठों को अजमेर का तारागढ़ का किला देना पड़ा था, ठीक है। अब देखो, विजय सिंह की प्रेमिका थी जिसका नाम था गुलाब राय, ठीक है। विजय सिंह की प्रेमिका थी गुलाब राय और गुलाब राय को जोधपुर की नूरजहां कहा जाता है, ठीक है। जैसे परीक्षा में प्रश्न आए कि जोधपुर की नूरजहां किसे कहा जाता है, तो गुलाब राय को कहा जाता है जोधपुर की नूरजहां। इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये बहुत ज़्यादा, ठीक है। और नूरजहां कौन थी? तो नूरजहां है वो जहांगीर की पत्नी थी। नूरजहां कौन थी? जहांगीर की पत्नी थी नूरजहां, ठीक है। अब देखो दोस्तों, एक और युद्ध होता है, बहुत ज़्यादा युद्ध कर लिए इन्होंने तो कुछ ही समय में। मालपुरा का युद्ध टोंक, ठीक है। मालपुरा का युद्ध होता है टोंक में, कब? 1800 ईस्वी में। और किस किस के मध्य? अब की बार था दोस्तों प्रताप सिंह, और प्रताप सिंह के साथ में अब की बार भीम सिंह था जोधपुर का शासक। अक्कल ठिकाने आ गई दोनों की कि भाई अकेला नहीं जीत सकते, दोनों ही मिलकर जीतेंगे, ठीक है। अब हुआ ये कि प्रताप सिंह और भीम सिंह दोनों ने मिलके, और सामने था दोस्तों मराठा, ठीक है। अब क्या हुआ, वापस युद्ध हुआ, तो वापस युद्ध हुआ तो इस युद्ध में फिर से मराठा जीत गए थे। लेकिन अब की बार कोई किसी ने एक दूसरे के साथ गद्दारी नहीं की थी, लेकिन हार गए। क्या करें, किस्मत होती है। अब देखो प्रताप सिंह की सांस्कृतिक उपलब्धियां क्या है। तो प्रताप सिंह की सांस्कृतिक उपलब्धियां देखो, 1799 में हवा महल का निर्माण करवाया। इसने, इसमें नौ सौ तिरपन झरोखे हैं, इसमें नौ सौ तिरपन झरोखे हैं। यह एक पांच मंजिला इमारत है जो भगवान श्री कृष्ण के मुकुट के समान है। इसका निर्माण रानियों द्वारा तीन व गणगौर देख, तीज व गणगौर देखने के लिए किया गया था। तो हवा महल का जो निर्माण है वो तीज और गणगौर, आप सभी को पता है कि गणगौर और तीज की जो सवारियां निकलती है जयपुर में काफ़ी प्रसिद्ध है। तो ये जब निकलती है तो इनको देखने के लिए, ठीक है, इनको देखने के लिए हवा महल का निर्माण करवाया गया था 1799 में। किसने? प्रताप सिंह ने करवाया था, ठीक है। इस, इस, इस हवा महल के वास्तुकार कौन था? तो इस हवा महल का वास्तुकार था लालचंद उस्ता। कौन था? लालचंद उस्ता। पांच मंजिला इमारत है हवा महल। तो देखो सबसे पहला ही पहला है इसमें शरद मंदिर, फिर है रतन मंदिर, फिर विचित्र मंदिर और फिर प्रकाश मंदिर और फिर हवा मंदिर, ठीक है। ये पांच मंजिला इमारत है। पहली शरद मंदिर, दूसरी रत्न मंदिर, तीसरी विचित्र मंदिर, चौथी प्रकाश मंदिर और पांचवी हवा मंदिर, ठीक है। ये हवा मन-, हवा महल के पांच मंजिला इमारत के नाम है, ठीक है। परीक्षा में आपको कोई सा भी पूछ सकता है, आपको पांचे, पांचों के पांचों आपको याद रखने हैं, ठीक है। और देखो दोस्तों आगे, प्रताप सिंह ब्रजनिधि नाम से कविताएं लिखता था। प्रताप सिंह है वो ब्रजनिधि नाम से कविता लिखता था। प्रताप सिंह के काव्य गुरु थे गणपति भारती। कौन थे? गणपति भारती प्रताप सिंह के काव्य गुरु थे। प्रताप सिंह के संगीत गुरु थे कौन? चांद खां। प्रताप सिंह के संगीत गुरु कौन थे? चांद खां। और चांद खां की पुस्तक कौन सी थी? स्वर सागर। स्वर सागर है वो चांद खां की पुस्तक का नाम है। ठीक है, प्रताप सिंह ने जयपुर में संगीत सम्मेलन का आयोजन कराया और इस संगीत सम्मेलन का अध्यक्ष है वो देवर्षि ब्रजपाल भट्ट थे। इस सम्मेलन में सभी कवियों ने मिलकर राधा गोविंद संगीत सार लिखा था। ठीक है, तो देखो प्रताप सिंह ने एक दोस्तों संगीत सम्मेलन रखा था, उसमें सभी कवियों को बुलाया गया था और दोस्तों इस जो सम्मेलन का जो अध्यक्ष है वो देवर्षि ब्रजपाल भट्ट थे। ठीक है, और इस सम्मेलन में सभी कवियों ने मिलकर राधा गोविंद संगीत सार लिखा था। ठीक है, अब देखो तमाशा लोकनाट्य जयपुर में लोकप्रिय हुआ। बंशीधर भट्ट को इसके लिए महाराष्ट्र से, बंशीधर भट्ट को इसके लिए महाराष्ट्र से लेकर आए थे। ठीक है, और प्रताप सिंह के समय जयपुर की चित्रकला का स्वर्णकाल था। इसके मुख्य चित्रकार थे लालचंद, जो पशुओं की लड़ाई के चित्र बनाता था, मुख्यतः हाथों हाथियों की लड़ाई के चित्र बनाता था। ठीक है, और ये लालचंद वो ही था जो हवा महल का वास्तुकार था। ठीक है, और देखो प्रताप सिंह ने चित्रकला स्कूल की स्थापना की थी। इसके दरबार में 22 विद्वान रहते थे, जिन्हें गंधर्व बाईसी या प्रताप बाईसी कहा जाता है। इन विद्वानों के लिए प्रताप ने गुणीजन खाना बनवाया था। ठीक है, इनने 22 विद्वान 22 विद्वानों के लिए दोस्तों गुणीजन खाना की स्थापना की थी। किसने? प्रताप सिंह ने। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और आज अपना, आज की क्लास अपनी यहीं समाप्त होती है। ठीक है, आज अपन ने तीन राजा पढ़ लिए। ठीक है, ईश्वरीसिंह, माधो सिंह और प्रताप सिंह। ठीक है, इसमें काफ़ी युद्ध हुए हैं, तो आप ये युद्धों का ज़रूर एक बार ध्यान रखना। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर पिछले वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।